चलो घूमने रामेष्वरम। बच्चों, काका कलाम को कौन नहीं जानता। वे मिसाइल मैन के रूप में जाने जाते थे। उनका नाम था डॉक्टर apj abdul kalam. ABDUL KALAM भारत के राष्ट्रपति भी बने थे। उनका जन्म 15 अक्टूबर 1931 को रामेष्वरम में हुआ था। रामेष्वरम एक प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है जो तमिलनाडु राज्य में पड़ता है। रामेष्वरम में ही डॉक्टर ABDUL KALAM का स्मारक बना है। इस स्मारक को बनाने की शुरुआत 27 जुलाई 2016 को हुई थी। इस दिन से एक वर्ष पहले 27 जुलाई 2015 को डॉक्टर कलाम का निधन हो गया था। एक वर्ष के अंदर ही इस स्मारक को बनाने का काम पूरा कर लिया गया था। 27 जुलाई 2017 को डॉक्टर कलाम की दूसरी पुण्यतिथि थी। उसी दिन इस स्मारक का उद्घाटन भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने किया था। इस स्मारक का प्रवेश द्वार इंडिया गेट की तरह बनाया गया है और उसके दो गुंबद देखने में राष्ट्रपति भवन जैसे लगते हैं। स्मारक के आगे का भाग तंजावुर से मंगवाया गया था। पत्थर के आवरण जैसलमेर और आगरा से मंगवाए गए थे। बेंगलुरु, हैदराबाद, शांति निकेतन, कोलकाता, चेन्नई आदि स्थानों से भी तरह-तरह की सामग्रियां मंगवाई गईं। डॉक्टर कलाम के इस स्मारक में चार मुख्य हॉल बनाए गए हैं। इनमें से पहले हॉल में डॉक्टर कलाम के बचपन और उनकी शिक्षा की झलकियां देखने को मिलती हैं। दूसरे हॉल में उनके राष्ट्रपति काल के समय से जुड़ी झलकियां प्रस्तुत की गई हैं। तीसरे हॉल में अंतरिक्ष और मिसाइल कार्यक्रमों के क्षेत्रों में उनके योगदान को दर्शाया गया है। चौथे हॉल में राष्ट्रपति पद से मुक्त होने से लेकर शिलोंग में अंतिम यात्रा पर निकल लेने से संबंधित झलकियां दिखाई गई हैं। एक अन्य मंडप में डॉक्टर कलाम की रुद्र वीणा और S U thirty M K I उड़ान के दौरान उनके द्वारा पहने गए जी सूट को रखा गया है। इसी मंडप में उनकी कई महत्वपूर्ण निजी वस्तुएं और पुरस्कार आदि रखे गए हैं। कुल मिलाकर समूचे स्मारक में चक्कर लगाने के बाद डॉक्टर कलाम के जीवन से जुड़ी यादों से परिचय होता है। तो जब भी मौका मिले इस अनोखे तीर्थ स्थान के दर्शन करना न भूलिए।